Hello friends, welcome back to my channel. आज हम boys की dhoti salwar की cutting एंड stitching करेंगे। तो यहाँ पर मैंने फैब्रिक ले लिया है। फैब्रिक मेरा दो मीटर का है और अर्ज इसका काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आपको फ्लेयर ज़्यादा चाहिए तो बड़े पने का आपने कपड़ा लेना है, मतलब बड़े अर्ज का कपड़ा लेना है। तो यहाँ पर दो मीटर फैब्रिक है। तो पहले हम बेल्ट के लिए साइड से निकाल लेंगे और उसके बाद नीचे वाला पार्ट कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए किनारे वाली साइड से मैंने इसको पकड़ा है, तो इस तरीके से ये एक फोल्ड में रखा हुआ है। तो अब इस कपड़े को मैंने देखिए एक कोने से पकड़ना है और इसको तिकोन शेप में फोल्ड करना है। इस तरीके से ट्रायंगल शेप में हम इसको फोल्ड करेंगे और जो भी एक्स्ट्रा नीचे की साइड से होगा उसे कट कर लेंगे। वहाँ से हमने बेल्ट बना लेनी है। तो जो boys की ये dhoti salwar होती है उसमें बिल्कुल थोड़ी सी ही चौड़ी बेल्ट लगती है। पाँच इंच हमने देखिए यहाँ से कट कर लेना है, इतना ही एक्स्ट्रा आ रहा है हमारा। एक फोल्ड में इसको करेंगे तो ये देखिए ढाई इंच है, तो आधा आधा इंच सिलाई में चला जाएगा, तो दो इंच की बेल्ट रेडी आएगी। तो बस boys की dhoti salwar में हमने इतना ही फोल्ड रखना होता है ऊपर नेफा। यहाँ से देखिए मैंने इसको फोल्ड में रखा था और ये एक्स्ट्रा फैब्रिक यहाँ से कट करके अलग कर लिया। अब देखिए ये कोन पूरा प्रॉपर बन गया है। तो यहाँ पर देखिए दो जो कोने होंगे वो बड़े होंगे, एक सीधा पार्ट होगा इसमें और एक तिकोना होगा। लेकिन ये जो तीसरा कोना है इसमें देखिए दोनों साइड हमारी सीधी सीधी होंगी, तिरछा नहीं होगा। तो जो कोने कोने वाला पार्ट है ये दो, इन पर हमने आसन की मार्किंग नहीं करनी। ये वाला जो तीसरा पार्ट है जिसमें दोनों साइड सीधी हैं, यहाँ पर हमने आसन की मार्किंग करनी है। तो दोनों साइड में से किसी भी साइड में कर सकते हैं, मतलब दोनों साइड सीधी है तो किसी भी साइड में आपने आसन की मार्किंग कर लेनी है। तो सबसे पहले हमने लेंथ मेज़र करनी है, लेंथ की मार्किंग करनी है। तो देखिए यहाँ पर मैं इसको इस तरीके से पलट कर रख लूँगी और यहाँ पर हमने ये सीधी साइड है जो यहाँ पर हमने आसन की मार्किंग करनी है। तो नीचे से बॉटम से हमने ऊपर को लेंथ लेनी है क्योंकि नीचे हमें कोना चाहिए, तो इस वजह से नीचे से लेंथ लेंगे।
तो रेडी लेंथ चौंतीस इंच की है, चौंतीस में से दो इंच बेल्ट का माइनस कर देंगे तो बत्तीस आएगा। बत्तीस में आधा इंच सिलाई का मार्जिन ऐड करके साढ़े बत्तीस पर मार्क किया और जो एक्स्ट्रा ऊपर से आया है इसको हम कट करके अलग कर लेंगे। यहाँ पर लाइन डालेंगे और कट कर लेंगे।
तो लेंथ हमने नीचे से ही लेनी है क्योंकि हमें कोना चाहिए नीचे की साइड में। तो ऊपर से इस पार्ट को हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये पार्ट मैंने कट कर लिया है। अब हमने यहाँ पर आसन की मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर जो हिप, यहाँ पर जो हमारा आसन का फार्मूला निकलेगा वो हिप का फोर प्लस टू इंच या टू पॉइंट फाइव इंच ले सकते हैं आप। तो हिप है हमारी यहाँ पर थर्टी इंच की, उसमें फोर इंच पहले ऐड करेंगे लूजिंग का, उसका चौथाई पार्ट निकलेगा साढ़े आठ इंच और उसमें हमने ढाई इंच ऐड कर लिया। तो ग्यारह इंच पर मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया और इस तरीके से देखिए दो इंच और अंदर की साइड को मार्क किया और यहाँ पर आसन की गोलाई डाल दी। आसन की मार्किंग करते हुए जितनी भी आपके ऊपर बेल्ट है उतना ऊपर को टेप निकाल कर रखना है और फिर आसन की मार्किंग करनी है।
रॉन्ग साइड की मार्किंग कर ली है। अब दोनों पार्ट्स को अलग कर लेंगे इस तरीके से। और यहाँ पर सबसे पहले हमने आसन अटैच कर लेने हैं, जैसे नॉर्मली हम सिंपल प्लाजो में भी अटैच करते हैं, बिल्कुल वैसे। यहाँ पर इस तरीके से गैदर्स डल जाएंगी। तो चुन्नट आपने देखिए किस तरीके से डालनी है। यहाँ पर इस तरीके से देखिए एक साइड से ऐसे डालेंगे और फिर ये कोना आ जाएगा, तो कोने के बाद आपने दूसरी साइड से इस तरीके से डालनी है। तो दोनों जो ब्लेड्स होंगी उनका फेस आमने सामने होगा, बस इस तरीके से इसको डालना है, इसका ध्यान रखना है। ए दूसरा कोना यहाँ पर है तो यहाँ पर भी हमने सेम तरीके से डालनी है। कोने का आपने ध्यान रखना है, इस तरीके से पहले डालेंगे और जो फिर कोने के बाद दूसरा पार्ट है तो इसमें इस तरीके से डालेंगे, तो तभी यहाँ पर जो घूम बनते हैं वो अच्छे से बनाए बन पाएंगे। तो अब हमने सबसे पहले आसन अटैच कर लेने हैं। तो यहाँ पर देखिए जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है यहाँ पर हमने पाँच इंच चौड़ाई लेनी है नीफे के लिए और लेंथ लेंगे हम चौंतीस, हमारी यहाँ पर हिप साइज़ थी तो चौंतीस का हाफ ले लेंगे। सत्रह इंच आ रहा है तो एक इंच और ले लेंगे हम, थोड़ा सा लूज़ रखेंगे, हाफ हाफ इंच दोनों साइड से मार्जिन के लिए। अठारह इंच पर मैंने यहाँ पर बेल्ट कट कर ली है। अब हमने साइड साइड से देखिए इन दोनों पार्ट्स को अटैच कर लेना है। यहाँ पर सिलाई मैंने लगा ली है। बेल्ट बस अब ये हमने इतनी ही स्टिच करनी है। अब हमने ये पार्ट्स ले लिए हैं, जो बॉटम वाले पार्ट्स हैं, सलवार के पार्ट्स वो ले लिए हैं। दोनों के आसन हमने इस तरीके से आपस में पकड़ने हैं दोनों पार्ट्स के, और यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। एक सिलाई इधर लगानी है, एक सिलाई दूसरे पार्ट पर लगा लेनी है। तो ये देखिए दोनों साइड्स में हमने आसन की सिलाई लगा ली है और डबल सिलाई हमने यहाँ पर लगा लेनी है आसन वाले पार्ट पर। अब हमने यहाँ पर प्लेट्स बनानी है। तो पहले हम इसको देखिए ये जो कॉर्नर वाले साइड्स हैं दोनों में यहाँ पर हमने प्लेट्स बनानी है। तो जो सेंटर वाली सिलाई लगाई है हमने उसको हमने बेल्ट के साथ रखकर स्टिच करना है। तो बेल्ट के पहले हमें हमने सेंटर पॉइंट मार्क कर लेने हैं। ये फ्रंट और बैक तो सिलाई से ही पता चल जाएंगे और उसके बाद हमने इसके दोनों साइड साइड के पॉइंट्स भी मार्क कर लेने हैं। यहाँ पर हमने छोटे छोटे कट्स डाल लिए हैं। अब हमने इस तरीके से खोल के रखना है बेल्ट को और जो सेंटर की एक सिलाई है उसी सिलाई के साथ हमने ये सलवार वाला पार्ट भी रखना है और इसके साथ स्टिच करना है। और यहाँ पर देखिए प्लेट्स बनाते जाना है और जो साइड का कट है बस वहीं तक प्लेट्स यहाँ पर एक कोने के बनाकर रेडी कर लेने हैं। जैसे हमारे हमारे पास यहाँ पर देखिए ये कॉर्नर आएगा तो यहाँ तक की प्लेट हमने इस कट तक ही कंप्लीट कर लेनी है और फिर दूसरी प्लेट हमने इस कट के बाद बनानी है इस तरीके से। तो डायरेक्शन हमने प्लेट्स की जो है वो चेंज करनी है वहाँ से। तो यहाँ से सेंटर से सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे और पहली प्लेट हमने इस तरीके से डालनी है। जो सिलाई की साइड है उस साइड को हमने प्लेट का फेस करके रखना है और थोड़ा-थोड़ा एक के ऊपर एक प्लेट चढ़ा कर रखनी है क्योंकि कपड़ा हमारे पास काफ़ी है यहाँ पर। तो ध्यान रखना है कि प्लेट्स हमारी इक्वल बने तभी फ्लेयर भी अच्छा बनेगा।
कपड़े का भी आपने ध्यान रखना है कि कितना आपके पास बच रहा है और कितनी आपने प्लेट्स डालनी है। तो यहाँ पर देखिए बस हम कट के पास लगभग आ ही गए हैं। तो यहाँ पर हम इसको छोड़ देंगे कट के पास और अब दूसरी साइड की हमने प्लेट बनानी स्टार्ट करनी है। थोड़ा सा इतना रहने देंगे पार्ट, ये कॉर्नर वाला पार्ट हमारा बाहर की साइड निकल कर आएगा। और इस तरीके से अब देखिए दूसरे दूसरी जो हम प्लेट्स बना रहे हैं दूसरे पार्ट की, उसका फेस हमने अब इस साइड को रखा है, मतलब चेंज कर लिया है डायरेक्शन। और जितनी प्लेट्स हमने उस साइड बनाई है वो काउंट कर लेनी है और उतनी ही प्लेट अब इस साइड भी बनानी है। अब जहाँ पर हमारी बेल्ट की सिलाई आएगी बस वहीं तक हमने ये वाली प्लेट्स बनानी है। तो इस तरीके से एक पैर की, मतलब एक पैर की साइड की ये प्लेट्स कंप्लीट हो जाएंगी। फिर जो सिलाई आएगी बीच वाली, वहाँ से हमने दूसरी वाली प्लेट्स बनाना स्टार्ट करना है। तो ये देखिए सिलाई तक हम पहुँच गए हैं। सलवार की भी और बेल्ट की भी सिलाई यहाँ पर मैच कर लेनी है और इस तरीके से ये प्लेट्स हमने यहीं पर कंप्लीट कर लेनी है। अब हमने दूसरी साइड की प्लेट, मतलब दूसरे पैर की प्लेट बनानी है। तो अब इनकी डायरेक्शन यहाँ से फिर चेंज करेंगे और यहाँ पर देखिए एक पैर की कंप्लीट हो गई है। तो इस तरीके से यहाँ पर थोड़ा फ्लेयर दिखेगा। देखिए इस तरीके से दोनों ही प्लेट्स का फेस देखिए आमने सामने आएगा साइड्स में। अब यहाँ की प्लेट्स बनाना हम स्टार्ट करेंगे। तो जैसे हमने स्टार्टिंग में प्लेट्स बनाई थी बिल्कुल वैसे ही प्लेट्स फिर बनाना स्टार्ट करना है। थोड़ी थोड़ी प्लेट्स एक प्लेट के ऊपर दूसरी प्लेट चढ़ाकर हमने बनानी है। और नीचे से बेल्ट का भी ध्यान रखना है कि नीचे से स्टिच ना हो दूसरा पार्ट इसके साथ, तो थोड़ा थोड़ा सेट करते हुए स्टिच करते जाएंगे। अब कॉर्नर पर हम आ गए हैं, मतलब कॉर्नर की का जो हमने कट डाला था वहाँ पर, वहाँ से हमने इस कॉर्नर को थोड़ा सा बाहर निकालना है और प्लेट्स की डायरेक्शन यहाँ से चेंज कर लेनी है। और जितनी प्लेट्स उस साइड में डाली हैं उतनी ही यहाँ पर भी डाल लेनी है। मतलब एक कोने से पहले की जितनी प्लेट्स हमने डाली है उतनी ही हमने दूसरे कोने के बाद भी डालनी है। और यहाँ पर देखिए बेल्ट हमारी स्टिच हो गई है। तो ये देखिए इस तरीके से हमारी ये सलवार बनी है। साइड्स में देखिए इस तरीके से फ्लेयर आएगा दोनों ही साइड्स में, क्योंकि जो प्लेट्स का फेस है वो दोनों का देखिए इस तरीके से आमने सामने है। और ये देखिए इस तरीके से तो अब हमने ऊपर से बेल्ट को फोल्ड कर लेना है। इस तरीके से फोल्ड करेंगे और एक फोल्ड मार के यहाँ पर टॉप सीम लगा लेंगे। पूरे में ही राउंड में हमने सिलाई लगा लेनी है। और नीचे की साइड से हमने देखिए करीब छः इंच या सात इंच छोड़ लेना है, मतलब जितना आप फिटिंग में चाहते हैं उतने पर मार्क कर लें। छः इंच यहाँ पर काफ़ी रहेगा, यहाँ पर मार्क कर लेंगे और सीधी सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर दूसरी साइड भी हमने बॉटम में छः इंच छोड़ देना है, बाकी स्टिच कर लेना है। तो यहाँ पर हमने जो सिलाई पहले लगाई है बिल्कुल उसी सिलाई के ऊपर लगाते हुए ये वाली सिलाई भी लगाएंगे ताकि सीधी साइड से भी फिनिशिंग रहे। और चाहे तो हमने ये बेल्ट इस पट्टी को हम चाहे तो रॉन्ग साइड से भी स्टिच कर सकते थे पहले वाली सिलाई, और ताकि वो पलट में पलट कर सीधी साइड में आए तो फिनिशिंग ज़्यादा अच्छी आती है। तो अभी मैंने इसको सीधी साइड से ही स्टिच किया था और पलट कर ये रॉन्ग साइड में आई है। थोड़ा सा पार्ट मैंने ऊपर की साइड छोड़ दिया है जहाँ से हमने इलास्टिक इंसर्ट करना है। नीचे से देखिए हमने बॉटम साइड से छः इंच पर मार्क किया और थोड़ा सा पक्का करते हुए हमने आधे इंच से थोड़ा सा ज़्यादा मार्जिन लेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। इस साइड भी नीचे हमने छः इंच पर मार्क कर लेना है। तो नीचे से ये अनइक्वल आ रहा है, इसको कट करके थोड़ा बराबर कर लेंगे। छः इंच पर मार्क कर लिया और यहाँ पर भी पक्का करके धागा कट कर लेंगे। अब बॉटम में देखिए हमने इस तरीके से स्टिच करना है। नीचे की साइड से स्टिच करेंगे, एक फोल्ड करेंगे, फिर एक और फोल्ड करेंगे और किनारे की सिलाई लगा लेंगे। बहुत थोड़ा थोड़ा सा फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। सिलाई बड़े आराम से लगानी है, नीचे से कपड़ा साथ में स्टिच ना हो, इस तरीके इस चीज़ का ध्यान रखना है। एक साइड की सिलाई लग गई है, अब इसको थोड़ा सा टर्न करेंगे और दूसरी साइड में भी इसी इसी तरीके से फोल्ड करके और नीचे तक इसको स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। और नीचे की साइड आकर यहाँ पर थोड़ा सा पक्का कर लेंगे और धागा कट कर लेंगे। सेम तरीके से हमने दूसरे बॉटम को भी रेडी कर लेना है। ये देखिए दोनों ही बॉटम यहाँ पर रेडी हो गई हैं। अब हमने यहाँ पर इलास्टिक इंसर्ट करना है। तो यहाँ पर कमर है हमारी सत्ताईस इंच की, उसमें से हम पाँच इंच माइनस कर लेंगे तो आएगा बाईस इंच। बाईस इंच पर यहाँ पर मार्क करेंगे और आधा इंच और मार्क कर लेंगे जो हम सिलाई में दबाव के लिए लेंगे मार्जिन। तो यहाँ पर हमने देखिए इलास्टिक हमारी एक इंच चौड़ी है, तो जितना भी एक्स्ट्रा है नेफा हमारा यहाँ पर उतने पर सिलाई लगा लेंगे। देखिए मैंने सिलाई लगा ली है ताकि नेफा हमारा इलास्टिक हमारे यहाँ पर पलटे ना। तो देखिए यहाँ पर इलास्टिक डालकर मैंने सिलाई लगा ली है। तो यहाँ पर हमारी ये dhoti salwar बनकर बिल्कुल रेडी है। देखिए इसका फाइनल लुक इस तरीके से। दोनों ही साइड से आप किसी भी साइड से इसको वेयर कर सकते हैं। इसमें फ्रंट और बैक का कोई भी इशू नहीं है, दोनों साइड से सेम है। तो बहुत ही आसानी से बनने वाली है हमारी dhoti salwar रेडी है।